नवी मुंबई के पुलीस ने किया गुटका माफिया का परदा फाश 42 लाग 72 हजार का गुटका मुझब्त किया गया अपरादिक जाच के उप्योगत सुरेश मिंग्डे के नेतरुत्व में एक टीम ने नवी मुंबई में महापे M.I.D.C. परिसर में एक जाल बिचाया जब रबाले पुलीस को पता चला कि गुटका को राजजबहर से अविदरूप से स्टॉक किया जा रहा था और नवी मुंबई और ठाने शेत्रों में भेजा जा रहा था चारो टेंपो संगित पाए गए आगे की जाच में चारो टेंपो में लाखो रुपे कीमत का विमल गुटका मिला आरोपी इसरार एहमद शेक भिवंडी का है और उसका साती ठाने का रहने वाला है अभी तक कुल 63 लाख का गुटका जब्त किया गया है साथ ही साथ साथ आरोपियों को भी हिरासत में लिया गया है अभी हमारी जो क्राइम ब्रांश है नहीं मुंबई की इसमें यूणिट तीन के इस्पेक्टर स्री सतुघन माली उनकी टीम अधिशन सीपी महईज गुरेश साथ के माधशन में डी सीपी सुरेश महईज साथ के माधशन में काफी उलेखनी काम किया है और इसमें यह जो रबाड़े एरिया में जो महापा है चार गारियां पकड़ी और चार गारियों में चार टेंपो हें चारों में यह घृत है इस जो को भॉटका सेके वो करीब एक 42-43 लाग का करीब गुड़का मिला है जो ऐसे मेलू है मार्केट में इसकी मेलू साथ लाग के भी होगी उसको पर उकिद भी तो गुड़का प्लस जो चार गाडियां है सब मिला गे करीब एक 63-63 लाग का पुरा मुद्नेवाल जब किया है वहाँ पर उसमें साथ आरोपी गिरफ़तार हुए हैं उसमें से इसरार जो है वो पहले भी ऐसे इस तरह की गुर्टा के ट्राफिकिंग में बेचने में लाने में उसमें पहले सामिल है उसके पुराने कैसिद हैं और भी इसमें जो लोग involved होंगे कौन इसमें पुरा वहां से लाए अभी जो हमको लगता है कि ये वापी साइट से गुजरा साइट साया हुआ है और कुछ नई मुंबई में कुछ थाने में कुछ मुंबई परिसर में यहां पर कहीं सप्लाई करने वाले देलोग इसमें और जी जितने है और इसमें जो हमारी पूली टीम है उनका में अगरिदन करता हूं और सबको अच्छा अबार दूंगान है सब एक सी देखा गया है कि इसके पहले पहीं बड़े बड़े जख्टी ने तबड़े गया है लेगि जितने वह पकड़े जाने के बादे उसके बात लूब उतन आवी तक एक प्रस्दी के लिए मेगा खड़े के रेपूर्त झाल झाल